तो वीवी, वीवी का फुल फॉर्म होता है Visual Basic फॉर एप्लीकेशन। याद रखिएगा ये आपका वीवी सिक्स नहीं है, ये आपका वीवी सिक्स नहीं है, ये आपका वीवी स्टूडियो नहीं है, ये आपका वीवी डॉट नेट नहीं है, क्योंकि इनकी मदद से आप जो है अपने अपने लिए नए software तैयार करते हैं, राइट। बट वीवी ऐसा नहीं करता है।
Right sir.
वीवी आपके एमएस office के लिए नए टूल्स डेवलप करता है, एक नए फीचर्स डेवलप करता है। तो फीचर क्या होता है?
हम्म हम्म।
पहला होता है हमारा माइक्रो, ठीक है।
हम्म।
अब माइक्रो से एक चीज क्लियर कर देता हूं कि बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होती है कि माइक्रो का मतलब हो गया रिकॉर्डिंग माइक्रो, जो यहाँ रिकॉर्ड करते हैं ये रिकॉर्डिंग माइक्रो हो गया।
हम्म। हम्म।
ऐसा बिल्कुल नहीं है। रिकॉर्डिंग माइक्रो, क्योंकि कुछ लोग बोलते हैं सर रिकॉर्डिंग माइक्रो कर, माइक्रो का मतलब रिकॉर्डिंग माइक्रो, और वीवीए का मतलब हुआ जो मैं कोड करता हूँ, जो कोडिंग करता हूँ Visual Basic पे जाके। देखिए Visual Basic में कोडिंग करें या रिकॉर्ड करें, यूज वीवीए ही होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
रिकॉर्डिंग माइक्रो, रिकॉर्ड माइक्रो एक आपकी एक ऐसा फीचर है जो कि आपके माउस और कीबोर्ड एक्शन के कोड में कन्वर्ट कर देता है।
हम्म।
मतलब कहने का मतलब कि आपके बिहाफ पे वो कोडिंग कर देता है,
हम्म।
ठीक है। लेकिन आप जो कोडिंग करते हो अपने हिसाब से कोडिंग करते हो।
ठीक।
अब कुछ लोग क्वेश्चन करते हैं कि सर आपने बोला कि रिकॉर्ड माइक्रो मेरे बिहाफ पे कोडिंग कर देता है, मेरे माउस और कीबोर्ड एक्शन को कोड में कन्वर्ट कर देता है, तो फिर सीखे क्यों?
हम्म।
देखिए रिकॉर्डिंग माइक्रो system जनरेटेड चीजें होती है, ऑफिशियल लैंग्वेज को यूज करता है और इसके सम इस बहुत ही कम लेवल में ये आपको help कर पाता है।
हम्म।
जैसे कि इसमें डायनेमिक नहीं करेगा, रिपीटेशंस नहीं होंगे, लूपिंग नहीं होगा, कंडीशंस नहीं लगेगा, कनेक्टिविटी नहीं होगा, तो बहुत सारे प्रॉब्लम नहीं होगी। मतलब कहने होता है कि सिर्फ रिकॉर्डिंग माइक्रो से आप अपने रिपोर्ट को ऑटोमेट कतई नहीं कर सकते हो, ठीक है।
Right sir. हम्म।
तो अब माइक्रोज क्या होता है? माइक्रोज समझिए कि मेन आपका यही होता है, मतलब कि एक फीचर डेवलप होता है जो कि एक बटन पे क्लिक करते ही आपका काम आसान कर देता है। आप जैसे दो घंटा, दो ढाई घंटे का एक रिपोर्ट है उसको बनाने में टाइम लगता है, तो जो भी स्टेप फॉलो करते हैं उसी स्टेप को आप जो है कोड के जरिए स्टेप बाय स्टेप लिख दिया, जब रन करेंगे तो वो रिपोर्ट कुछ सेकंड्स में ऑटोमेटिक बन के तैयार हो जाए। ओके, ये आपका माइक्रो का काम होता है। और दूसरा आता है फंक्शन।
Right sir. हम्म।
फंक्शन मतलब फॉर्मूला। फॉर्मूला मतलब जैसे वी लुकअप, एच लुकअप फॉर्मूला है ना, इस तरह के फॉर्मूले आप क्रिएट कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
अब क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि सर मेरे पास ऑलरेडी excel में इतने सारे फॉर्मूले हैं तो फिर फॉर्मूला क्यों करें?
हम्म।
तो मैंने बोला कि फॉर्मूला अपने अकॉर्डिंग, हमने क्या बोला, फॉर्मूला अपने अकॉर्डिंग। जैसे कि वी लुकअप को ही ले लीजिए, तो वी लुकअप मल्टीपल शीट से लुकअप नहीं करेगा, मल्टीपल data होगा सिर्फ पहला ही दिखाएगा, तो स्टार्टिंग से ही शो करेगा।
हम्म। जी। हम्म।
तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं।
हम्म।
तो आप अपने लिए एक ऐसा फॉर्मूला बना ले जो वी लुकअप की तरह हो और सारी रिक्वायरमेंट को पूरा करता हो।
हम्म।
हम्म।
और जो फंक्शन बनाएंगे उसको हम Excel सीट पे भी अप्लाई कर सकते हैं और मैक्रोज के अंदर भी यूज कर सकते हैं।
जी।
उसके बाद यहाँ पे आता है हमारे पास आता है यूजर फॉर्म। यूजर फॉर्म मतलब इंटरफेस, मतलब कि पॉपअप। चलिए एक एग्जांपल देता हूँ यूजर फॉर्म की।
हम्म,
मेरे पास एक यूजर फॉर्म है, मैंने ओपन किया। ओपन करते ही सबसे पहले मेरा एक पॉपअप दिया जिसमें मैं यूजर नेम एंड पासवर्ड डालूंगा। अभी देखिए Excel में सिर्फ एक सीट दिख रहा है, बाकी कोई शीट नहीं दिख रहा है।
जी।
अब मैं यहाँ पे एडमिन पासवर्ड डाला, एडमिन और पासवर्ड जो मेरा एबीसी पासवर्ड है मैंने डाल के लॉगिन किया।
Welcome.
तो लॉगिन करते वेलकम का मैसेज आया, जैसे ओके किया आप देखिए यहाँ कई सारी शीट्स आ गए।
हम्म, जी।
अब यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कई सारे कोडिंग इसमें की गई है। डेवलपर में जाके Visual Basic में जाके देखे तो इसमें आपको
हम्म,
कई सारे कोडिंग की गई है। ठीक है, दिख रहा है सर? तो इसमें क्या क्या चीज बताते हैं आपको। जैसे कि मुझे data एंटर करना है तो क्लिक करूंगा, ये पॉपअप आया, इसी पॉपअप को कहते हैं यूजर फॉर्म। ठीक है, ये वैलिडेशन का काम करता है कि आप जो भी एंट्री चाहे, जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि मैं कविता, और यहाँ पे मैंने पुणे सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पे अमाउंट दे दिया, और जैसे सेव करूंगा, ओके किया, ये data यहाँ पे एंट्री हो गए और ये ब्लैंक हो गया।
जी जी जी। हम्म, हम्म,
और यहाँ पे देखिए आई नंबर भी नेक्स्ट सेवन आ गया, डेट टाइम भी चेंज हो गई। तो वैलिडेट एंट्री करने के लिए इस्तेमाल की जाती है।
बिल्कुल सर बिल्कुल।
एंट्री नहीं, हम इसे यहाँ पे जैसे कि क्लिक किए और जब मान लीजिए कि मुझे कोई ढूंढना है तो मैंने यहाँ पे फिफ्टी किया और गेट data पे क्लिक किया, सारा data आ गया।
हम्म।
एडिट पे क्लिक करूंगा तो अब इसको एडिट कर सकता हूँ। जैसे फिफ्टीन की जो जनवरी का सेल है तो मैं इसको हंड्रेड कर देता हूँ। जैसे चेंज करेंगे यहाँ मैसेज देगा और आप देखिए फिफ्टीन में यहाँ हंड्रेड हो गया, हो गया।
बिल्कुल सर।
तो इस तरह की चीजें हम कर सकते हैं। एक और एग्जांपल दूंगा मैं यूजर फॉर्म का।
हम्म।
इसके लिए मुझे इसके जाना पड़ेगा, इसके अंदर फॉर्म, जैसे यहाँ देखिए, अब इसमें क्या है कि मैं कोई नाम देता हूँ, इसमें मैंने ओम दिया और इसको हमने फाइंड किया। फाइंड करते आप देखेंगे यहाँ पे कई सारे जितने ओम के data है वो सारा आ गया।
हम्म,
अब मुझे किसी data को चेंज करना है, जस्ट डबल क्लिक करूंगा तो इसका चेंज वाला फॉर्म खुल के आ जाएगा।
सर हम्म,
ठीक है, समझे सर?
Right sir.
तो इस तरह की जो चीजें हैं, इस तरह की जो ऑटोमेशन है वो हम इसके साथ करते हैं, वीबीए के साथ करते हैं। अब हम बात करते हैं वीबीए, हमने हमने बताया कि वीबीए के बेसिकली तीन पार्ट है।
हम्म
पहला macros, function and user form.
जी। hmm जी।
Macros main है, बाकी सपोर्टिंग है।
हम्म
अब क्वेश्चन आता है कि आप पहले बताऊंगा कि माइक्रो कब इस्तेमाल करेंगे और किसके लिए इस्तेमाल करेंगे। अब कब की बात करते हैं, जैसे आपके बॉस ने बोला कि यार कल मुझे कल शाम का सेल्स दे दे, तो उसके लिए कोडिंग लिखेंगे आप?
हम्म
पहली बार मांगा है, पता नहीं कल मांगेगा कि नहीं मांगेगा, दो मिनट का टाइम लगेगा, बना के दे दोगे आप।
हम्म हम्म,
उसके लिए Programming करना तो सही नहीं है ना सर।
जी जी जी।
लेकिन वही बॉस हर दिन शाम को कहता है कि सेल्स रिपोर्ट भेज दिया करना मुझे, तो तब आपको ऑटोमेशन चाहिए होगा कि ऑटोमेटिक आपका बॉस को मेल छह बजते ही चला जाए
हम्म हम्म बिल्कुल सर।
क्या? तो ऑटोमेशन किसके लिए होता है? रिपीटेड जॉब, ऐसा काम जो बार बार आ रहा हो, इसके लिए हम यूज करते हैं अपना माइक्रोज।
हम्म हम्म मैं मैं
या दूसरा लेंदी वर्क, मतलब कि कोई काम एक ही बार आया, जैसे बॉस ने एक फोल्डर भेजा, उसमें 500 फाइलें हैं, 500 फाइलों का data एक के नीचे एक के नीचे एक के नीचे कुलेट करना है, ठीक है।
हम्म हम्म जी।
काम एक ही बार आया, इन फ्यूचर में आएगा इसकी गारंटी नहीं है, लेकिन उसको मैनुअल करेंगे तो दो प्रॉब्लम होगी।
ठीक। हम्म हम्म
पहली, एक तो टाइम काफी ज्यादा लगेगा, दूसरा एरर हो सकता है कि कोई फाइल को आप दो बार कॉपी पेस्ट कर दें या किसी फाइल को आप जो है स्किप कर दें
जी। हम्म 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 हम्म
क्या, तो फिर आपको उतना टाइम लगेगा क्या क्यूसी क्रॉस चेक करने में कि हाँ कोई गलती तो नहीं की है मैंने। लेकिन इसी काम को हम VBA Programming में कोड कर देंगे, रन करेंगे, कोडिंग करने में तो मुझे मुश्किल से 10 से 15 या आधा घंटा लगेगा, और जैसे हम रन करेंगे मेरा सारा काम कर देगा, और वो भी 100% एक्यूरेसी के साथ, क्योंकि system कभी गलती नहीं करता है जब तक कि उसको गलत इनपुट ना मिले,
जी। हम्म ना राइट।
ठीक है।
Right sir.
तो, तो आपने जाना है कि हम VBA मैक्रो कब यूज करेंगे, पहला रिपीटेड जॉब, दूसरा लेंदी जॉब।
हम्म हम्म हम्म
अब बात आती है किसके लिए। देखिए आप अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो, तो आप धड़ल्ले से इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन आप इस्तेमाल कर रहे हैं किसी और के लिए, ठीक है, आप इस्तेमाल कर रहे हैं किसी और के लिए तो प्रॉब्लम है।
हम्म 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 हम्म
क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम ये है कि आपका जो माइक्रो सिक्योरिटी होता है बाय डिफॉल्ट डिसेबल होता है। क्या होता है? बाय डिफॉल्ट डिसेबल
डिसेबल होता है सर। हम्म
तो इसमें प्रॉब्लम क्या आती है? प्रॉब्लम ये आती है कि आपने मेल किसी को भेजा, मैं सौ लोगों को एक फ़ाइल भेजी आपने, उसमें से तीस लोगों को माइक्रो के बारे में पता नहीं है, जैसे ही फ़ाइल खोला उस पर उसको दिखा दिया एरर, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
अब जो एरर दिखाया तो प्रॉब्लम हो गई। अब आपको फोन करके बोलेगा कि यार तुम्हारा फाइल ठीक नहीं है, फलाना ठिकाना वगैरह वगैरह,
हम्म। हम्म।
क्या। तो वहाँ पे आपको समझाना पड़ेगा, देखो सरदर्दी होगी नहीं सर।
बिल्कुल बिल्कुल।
दूसरा केस ऐसा भी होता है जैसे कि बहुत सारे लोग आपके फाइल को जो है गूगल सीट पे या फिर excel वेब पे देखते हैं, तो वहाँ पे आपके माइक्रो फीचर वर्क नहीं करेंगे, तो जो आपने बनाया है वो काम नहीं आएगा।
हम्म। हम्म।
समझ गए?
जी सर।
तो आप किसी और के लिए फाइल बना रहे हो, ऐसा फाइल बना रहे हो जो बहुत सारे लोगों को भेजना है, तो बेहद जरूरी हो तभी आप माइक्रो कंटेंट इस्तेमाल करें, अदरवाइज नॉर्मल excel फीचर को यूज करें।
हम्म। हम्म।
आप अपने लिए कुछ बना रहे हो, चाहे आप बनाने के बाद उसको सेव एज करके इसको भेजना है, तो उसमें धड़ल्ले से माइक्रो यूज करो, कोई प्रॉब्लम नहीं।
हम्म, जी।
तो ये तो आपने सीखा कि माइक्रो में क्या होता है, माइक्रो के अंदर क्या क्या बनते हैं, किस तरह का बनते हैं, क्या कंपोनेंट है, कब यूज करेंगे, किसके लिए यूज करेंगे। समझ में आ गया?
हम्म, बिल्कुल sir.
अब आती है Preparation of the learning. सीखने के लिए क्या प्रिपेयर करना है आपको। सबसे पहला, आपके पास प्रैक्टिस के लिए घंटा दो घंटा का टाइम होना चाहिए। अगर आपके पास प्रैक्टिस का टाइम नहीं है तो फिर आप टाइम, अपना टाइम और मेरा एफर्ट दोनों वेस्ट करेंगे।
जी। हम्म,
क्योंकि सर मैं कोई आपको <laughs> बाबा जी का बूटी थोड़ी दे दूँगा कि सुबह एक पुड़िया दूध के साथ और एक रात को एक पुड़िया शहद के साथ ले लो, excel आ जाएगा, बीवी आ जाएगा। क्या?
नहीं sir. Right sir.
Excel just like a mathematics, और मैथमेटिक्स नीड ए प्रैक्टिस, सिंपल सा एक कहावत है।
हम्म। प्रैक्टिस।
तो जब तक आप उसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक पॉसिबल नहीं होगा सीख पाए आप, ठीक है। और प्रैक्टिस आप ही के एंड पे करना है।
हम्म।
आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे मैं उतना डिटेल में उतना ज़्यादा पढ़ाने की कोशिश करूँगा।
हम्म। हम्म।
पता चलेगा कि आप जो है बस एवरेज है, तो मुझे भी तो उतना ही चीज़ें पढ़ानी है जितना आप अब्जॉर्ब कर सकते, क्योंकि मैं कोई टेप रिकॉर्डर तो हूँ नहीं कि भाई एक बार कैसेट लग गया तो पूरा बजेगा क्या।
बिल्कुल। जी सर। जी जी। बिल्कुल सर।
तो प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है पहले। दूसरी, आपके पास excel की अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
अब excel अच्छी खासी नॉलेज क्यों होनी चाहिए? क्योंकि हम Programming में, VBA Programming में हम कोडिंग यूज करेंगे, लेकिन वीबीए जो करेगा वो सारा excel के फीचर को ही ट्रिगर करेगा ना।
हम्म।
ऐसा थोड़ी कि वीबीए अपना कोई फीचर बना दे क्या।
हम्म। हम्म, बिल्कुल सर।
मुझे फॉन्ट बोल्ड करना है, data सेलेक्ट करना है, फिल्टर लगाना है, पिवट लगाना है, चार्ट लगाना है, ये सब वीबीए का कोडिंग तो करेंगे थ्रू करेंगे, लेकिन ये फीचर इसमें अवेलेबल होगा तभी ना।
हम्म। हम्म, बिल्कुल सर।
अवेलेबल नहीं होगा तो थोड़ी कर पाएंगे आप।
हम्म हम्म हम्म,
ठीक है,
ठीक है सर।
चलिए, तो कब से शुरू करना चाहेंगे सर क्लासेस?